Hello guys, welcome to my new video. तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे IVP intravenous पाइलोग्राम के बारे में। इंट्रावेनस पाइलोग्राम क्या होता है, इंट्रावेनस पाइलोग्राम के क्या क्या नुकसान हैं, इंट्रावेनस पाइलोग्राम किसे कहते हैं, ये क्यों किया जाता है, किन किन पेशेंट को इंट्रावेनस पाइलोग्राम करवाना चाहिए, किन किन को नहीं करवाना चाहिए, ये सब आज हम जानेंगे। IVP करवाने के पहले क्या करना चाहिए, IVP करवाने के दौरान क्या क्या करना चाहिए, IVP करवाने के बाद किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, इन सब चीज़ों को आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। बस बने रहिए हमारे साथ चैनल पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि जो आने वाले हमारे जितने भी नए वीडियो हैं उसका नोटिफिकेशन आपके पास।